Hello friends and welcome दोस्तों, vishesh gyan के वीडियो सेशन में आपका स्वागत है। दोस्तों मैं आपके समक्ष फिर से उपस्थित हूँ एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। दोस्तों आज का जो टॉपिक है numerology से रिलेटेड है। numerology के इस वीडियो में मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ कि जो नंबर चार है उसके लिए क्या चीज़ें Lucky हो सकती हैं, यानी कि जो व्यक्ति चार तारीख को, तेरह तारीख को, बाईस तारीख को और इकतीस तारीख को जन्म लिया है उसके लिए क्या चीज़ें Lucky हैं, उसके लिए क्या चीज़ें शुभ हैं, उसके लिए क्या चीज़ें हैं जो एनर्जी जो प्रदान कर रही है, जो उसको सूट कर रहा है, उसको अच्छा लग रहा है, उसके लिए ऑस्पिशियस है, वो उसका नंबर क्या हो सकता है, उसका दिन क्या हो सकता है, उसके लिए Colour क्या सूट करेगा, उसके लिए मोबाइल नंबर कौन सा सूट करेगा, इसी से रिलेटेड है ये वीडियो। और इस वीडियो से पहले मैंने भी और numerology के जो वीडियो अपलोड किए हैं जो बेसिक कंसेप्ट से रिलेटेड है, आप उनको नहीं देखे हैं तो कृपया उसको देखिए और बेसिक कंसेप्ट को दूर कीजिए। और आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए और आप भी इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं जो आपके नियर एंड डियर हैं, ताकि इस तरह के नॉलेज को स्प्रेड किया जा सके। तो आइए दोस्तों हम बात करते हैं नंबर चार का। जो नंबर चार है ये राहु से गवर्न होता है, यानी कि जो व्यक्ति चार तारीख को, तेरह तारीख को, बाईस तारीख को, इकतीस तारीख को जन्म लिए हैं, उनका जो रूलिंग प्लेनेट होता है वो क्या होता है, राहु होता है, और वो राहु से गवर्न होते हैं। और इसको हम बोलते हैं कि जिनका Mulank चार हो या जिनका psychic number चार हो, चार हो या जिनका driver number चार हो, वो नंबर चार को बिलोंग करते हैं, राहु उनका रूलिंग प्लेनेट है। अब हम बात करते हैं कि राहु के क्या एट्रीब्यूट है, चार नंबर वालों का क्या एट्रीब्यूट है। चार नंबर वालों का जो एट्रीब्यूट है ये एक ऑर्गेनाइजेशन का नंबर है, एक डिसिप्लिन है, एक डिटर्मिनेशन है, एक वर्कहोलिक नंबर है। तो चार नंबर के लोग ऐसे होते हैं। अब जो चार नंबर के लोग ऐसे होते हैं, इनकी Lucky चीज़ें और शुभ चीज़ें, ऑस्पिशियस चीज़ें क्या हो सकती है। अगर हम बात करें इनके Lucky Number का, तो इनका Lucky Number है one three five six and seven. चार का Lucky चार नहीं होता है, चार के लिए जो चार नंबर है शुभ नहीं है। इसमें अगर हम नंबर में देखें तो इसमें कोई होता है कि न्यूट्रल टाइप होगा या कम फ्रेंडली होगा, कोई बहुत ही फ्रेंडली होगा। तो इस मेरे हिसाब से जो Lucky Number है चार का वो है वन सिक्स सेवन, यानी कि सिक्स सेवन इसके लिए बहुत ही ऑस्पिशियस नंबर है। खास करके सेवन जो है, फोर और सेवन का कॉम्बिनेशन बहुत अल्टीमेट कॉम्बिनेशन होता है। इसलिए जो प्योर जो हाईली रिकमेंडेड नंबर है चार के लिए वो सेवन है, उसके बाद सिक्स है, उसके बाद वन है, उसके बाद थ्री है, उसके बाद फाइव है। ये है एक प्रायोरिटी और हायरार्की बोल सकते हैं कि किस ऑर्डर में अगर हम सजाना हो तो ये हो सकता है। अगर सबसे Lucky Number हमको चूज करना है तो सात चूज करेंगे, उसके बाद सिक्स करेंगे, उसके बाद वन करेंगे, उसके बाद फाइव करेंगे, उसके बाद थ्री करेंगे। ये है Lucky Number का कंसेप्ट। यानी कि अब आप देख सकते हैं कि चार का क्या हो सकता है। अब उसी तरह से हम Lucky दिन की बात करें, जो दिन जो असाइन किया गया है, जो दिन का जो एनर्जी है जो राहु को सूट करता है वो चार नंबर से जो है वो है संडे, यानी कि चार नंबर का जो ऑस्पिशियस दिन है, जो भाग्यशाली दिन है, जो शुभ दिन है, वो रविवार है। रविवार क्या है, अगर कोई व्यक्ति चार तेरह बाईस इकतीस को पैदा लिए हैं तो उनको कोई भी कुछ नया करना हो या उनको लग रहा है कुछ चीज़ की स्टार्टिंग करनी हो, कुछ ऑस्पिशियस चाहिए, तो संडे उनके लिए प्रॉपर दिन है, उसको कर सकते हैं। ऐसे आप किसी दिन को भी स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन संडे जो होगा उनके लिए सूटेबल होगा। उसी तरह से अगर हम बात करें कलर का, रंग का, रंग का बहुत ही इम्पैक्ट है हमारे लाइफ में। अगर हमारे जो चक्र के बारे में, एनर्जी चक्र के बारे में और इसके साइंस के पीछे हम जाएंगे तो कलर क्या है, कलर भी एक वाइब्रेशन से एक फ्रीक्वेंसी है। हर कलर का एक फ्रीक्वेंसी है। जहाँ पे फ्रीक्वेंसी का कंसेप्ट आता है वहाँ एनर्जी का कंसेप्ट आता है। जहाँ एनर्जी का कंसेप्ट आएगा तो जो कॉस्मिक एनर्जी है उसका इफेक्ट हमारे बॉडी में, हमारे माइंड में, हमारे सोल में पड़ता है। तो अगर हम बात करें कलर का, जो चार नंबर को सूट करेगा, चार नंबर के लिए लकी होगा, वो हो सकता है डार्क ब्लू, ग्रे या स्मोकी कलर। ये जो कलर है ये चार नंबर को सूट करता है। तो दोस्तों lucky number one three five six seven, lucky दिन हो गया संडे, और लकी जो कलर हो गया हो गया dark blue, grey and smoky colour. अब हम बात करते हैं मोबाइल नंबर का। दोस्तों मोबाइल नंबर का जो कंसेप्ट है ये इसका बहुत ही वास्ट एरिया है। ऐसे लगता है कि बहुत ईजी है, लेकिन इसको सिलेक्ट करना आसान नहीं है। ऐसे कुछ बेसिक्स मैं पॉइंट इंडिकेट करूंगा जो चार Mulank वालों के लिए सूटेबल होगा। तो मान लीजिए कि आपको कोई मोबाइल नंबर सिलेक्ट करना है, तो जो चार Mulank वाले लोग हैं, यानी कि जिनका बर्थडे चार को, तेरह को, बाईस को, इकतीस को हुआ है, उनको अपना कोई मोबाइल नंबर सिलेक्ट करना है तो कोशिश करें कि उस मोबाइल का जो सम हो, यानी कि टोटल जोड़ने के बाद जो मोबाइल नंबर आता है वो क्या होना चाहिए। देख लीजिए, जैसे वो उसका एक तीन पाँच छः होना चाहिए, ये इसमें से है। लेकिन अगर इसमें एक और क्राइटेरिया है, भाग्यांक पे भी डिपेंड करेगा कि आपका नंबर क्या होगा, यानी कि Mulank और भाग्यांक दोनों को कॉम्बिनेशन में देखकर दोनों को लकी चूज करेंगे। जो वन थ्री फाइव सिक्स में से कोई एक आएगा वही उसका सम होना चाहिए। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने इस स्क्रीन पर जो लिखा है double nine five seven four three double nine one three, इस मोबाइल नंबर का टोटल करेंगे तो फाइव आता है। अगर चार नंबर वाले व्यक्ति हैं, यानी कि चार Mulank वाले व्यक्ति के लिए ये मोबाइल नंबर सूट करेगा। लेकिन इसमें भी कुछ और पॉइंट्स है जिसको मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ। आप कोशिश कीजिए कि रिपीटेशंस जो है फोर एट सेवन के रिपीटेशंस जो आपके मोबाइल नंबर में आते हैं उनको अवॉइड कीजिए, ताकि आपके लिए जो ये मोबाइल नंबर आपका है आपके लिए ऑस्पिशियस हो सके, आपके लिए भाग्यशाली हो सके। तो ये रहा कुछ बेसिक्स चीज़ें जो चार नंबर को है। चार नंबर एक जो बहुत ही डिटरमाइंड वर्कोहलिक नंबर है, और ये एक डिसिप्लिन नंबर है। लेकिन इस नंबर का एक डिमेरिट भी है कि ये चीज़ें क्या होती हैं कि चीज़ों से बहुत अटैच हो जाता है, जल्दी से उसको डिटैच नहीं हो पाता है। तो इसको आपको ध्यान में रखना है कि हार्ड वर्कर के साथ आपको एक स्मार्ट वर्कर बनना है, और स्मार्ट वर्कर बनने के लिए क्या है, आपको चीज़ों को एनालाइज करना होगा। और यही कारण है कि सात नंबर जो है इसका सबसे Lucky number है, इसका सबसे बेस्ट फ्रेंड है, क्योंकि सात नंबर इसको इस चीज़ों से दूर करता है। अगर चार और सात का कॉम्बिनेशन जाए हो जाए तो ये complete personality, complete soul, complete body बनता है, जिससे आपकी सारी जो लाइफ के डायमेंशंस हैं वो खुल जाते हैं। आपके सक्सेस के जो राह हैं उसमें कोई भी बाधाएं नहीं होती है, इसलिए हो जाता है 4 और 7 का कॉम्बिनेशन अच्छा है। तो हर नंबर का अपना एट्रीब्यूट से पॉजिटिव है, निगेटिव है। तो ये रहा जो कंसेप्ट जो चार नंबर से मैंने एक्सप्लेन किया, यानी मैं इसको कंक्लूड करूं यानी कि समराइज करूं तो चार नंबर वाले जो लोग हैं वो क्या है, वर्कोहलिक होते हैं, ऑर्गेनाइज होते हैं, अटैच हो जाते हैं किसी काम से, डिटरमाइंड होते हैं, बहुत ही वर्कर हैं, ये काम करने के लिए ही पैदा हुए हैं, ऐसा समझिए। इनको वर्क काम करने में बहुत मज़ा आता है, तो ऐसे नंबर हैं। लेकिन इनकी डिमेरिट भी है कि किसी चीज़ के प्रति ये काफ़ी ही अटैच हो जाते हैं, जिसको डिटैच होने की ज़रूरत है। और इजीली इनका बेस्ट फ्रेंड सात नंबर होता है। Lucky number मैंने बताया था कि six seven five three one ये इनके लकी नंबर्स हैं। इनको बचना है, आठ से बचना है, चार से बचना है, इनके लिए Lucky नहीं है। तो ये रहा Colour के बारे में मैंने बताया, मैंने कौन सा मोबाइल नंबर सूट करेगा, सूटेबल होगा चार नंबर वाले को, उसके मैंने एक्सप्लेन किया। दोस्तों ये रहा एक छोटा सा वीडियो जो कि इंडिकेट करता है, बताता है कि चार नंबर वाले Mulank के लो, जो लोग हैं उनके लिए क्या चीज़ें ऑस्पिशियस हो सकती हैं और किस चीज़ों को हमको ध्यान रखना है ताकि चार नंबर वाले लोग को जो एक अच्छी वाइब्रेशंस मिले, एक अच्छी एनर्जी मिले, एक अच्छी ऊर्जा मिले जो उनको सक्सेस में सपोर्ट करे। यही है चार नंबर का वीडियो। फिर मिलते हैं आपसे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक दोस्तों खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो उसको सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि इस तरह के नॉलेज बाकी लोगों को भी मिल पाए और आपके भी कुछ पॉइंट्स है, कुछ नॉलेजेबल तथ्य हैं इस टॉपिक से रिलेटेड, तो उसको कमेंट के माध्यम से जरूर सूचित कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, फिर बाय, थैंक यू, फिर मिलते हैं आपसे नए वीडियो में।